राजदानी दिली में बढ़ते प्रदूसर को कम करने के लिए डिली सरकार ने डिली ने आड़ इवन फार्मूला जारी किया पास दिन आड़ इवन लगाने के बाद दिली में बढ़ता प्रदूसर का लेवल कम होता नजर आया साथी तीन दिन से आड़ी इवन दिली में लगा हूँ ना होने की वज़े से फिर से प्रदूसर का लेवल बढ़ता नजर हुआ आ रहा है जिसको देखते हो है इस्थानी है लोगों ने कहा कि दिली में कम से कम एक महिना आड़ी इवन लगा होना चाहिए जिसे दिली वासियो के कारण दिली में आड़ी इवन लागून नहीं किया गया तीन दिली में आड़ी इवन का ना होने की वज़े से प्रदूसर डिवल बढ़ता हुआ नजर आया इसे लोग काफी परिशान दिखाई दिये मैं चाहूं गाए कि एक महिने के लिए और ओड़ी इवन दुवारा चाहिए न चाहिए अब आ है कर दो दो पर दोड़ी इवन चालो होना चीए एक महिने के लिए अच्छा अर योडि इवन चलतो रहा ता त्य दिंसे बने तीन दिन में पोल्यूशन का तो देख लो आप दिखते हो रही है काकी? हाँ, आखो में जलन है, गल्य में दलता है तो डिवन गंडियू नहीं रहना चाहिए? एक महीने के लिए दोबारा होना चाहिए MCD आइसकल तो पानी का छिड़काव करवा रही है जगा जगा आप देख रहे हैं, आप लोग देख रहे हैं उसके अलावर भी MCD को कुछ करना चाहिए पहली बत तो अभी तो हमने MCD की गाड़ी यहां पर देखी भी शिड़काव करने से पर मेंडों सारे MCD का इतने हैं देखो कर रात को आग जलती है, ताहर जलाते हैं, लोग कूड़ जलाते हैं तो सारा काम MCD का है रोकना चीए उनको पर MCD वाले तो दिखते ही नहीं आपे क्या कहना है, बढ़ता प्रदूशन कब हो रहा है तो बढ़ता हुआ नगरा रहा है कि खराज जलन तो बहुत सारी समझाय आ रही है कुछ और भी उपाय करने चाहिए दिल्ली सरकार को ओडिवन के लावादा बिल्कुल उपाय का पहले और एक महिने के लिए दुबारा और ज्यादा बढ़ा देना चाहिए उनको ओडिवन का टाइम प्रदूशन को पढ़ाने में सबसे बड़ा रोल M.C.D. का भी है पिछे आप देखेंगे इतना कुड़ा पढ़ा है M.C.D. का मिट्टी परी एंके बाद हो शेफ